यूं तो प्रदेश में योगी आदित्यनाथ की सरकार अपराध के खिलाफ जीरो टॉलरेंस की नीति पर काम करने का दावा कर अपराधियों पर कहर बनकर टूटने का दावा कर रही है, तो वहीं दूसरी तरफ खुद भाजपा कार्यकर्ताओं को सरेराह मौत के घाट उतार दिया जा रहा है। इतना ही नहीं, घटना के बाद मौके पर पहुंचे भाजपा के पूर्व विधायक अपनी पुलिस को सवालों के घेरे में खड़ा करते हुए हत्यारों के द्वारा फोन तक नहीं उठाने की बात कह गए। साथ ही पूर्व भाजपा विधायक ने सपा कार्यकर्ताओं पर भाजपा कार्यकर्ताओं की हत्या का आरोप लगाया है।
कप्तान साहब ने फ़ोन नहीं उठाया और ये हमारे जो है SP देहात से बात कर रहे हैं, वो भी फ़ोन नहीं उठा रहे अभी।
दरअसल मेरठ के परीक्षित गढ़ थाना क्षेत्र के गांव कुआंखेड़ा निवासी अक्षय त्यागी ने बताया है कि उसके भाई 28 वर्षीय वैभव त्यागी पुत्र राजीव त्यागी का गांव के ही शोएब से एक माह पूर्व किसी बात पर कहासुनी हो गई थी। इसमें गांव के सुभ्रांत लोगों ने समझौता करा दिया था। गांव वालों ने बताया कि फिर से दोनों पक्षों में कहासुनी हो गई, जिसके बाद मृतक थाने जाकर अपनी जान का खतरा बताते हुए तहरीर देकर वापस घर लौट रहा था। तभी गांव रहदरा के पास घात लगाकर बैठे शोएब और उसके साथियों ने उसे रोक लिया और वैभव से कहासुनी करने लगे, जो देखते ही देखते मारपीट में बदल गई। जिसके बाद शोएब ने वैभव के पेट में गोली मार दी। गोली का शोर सुनकर आसपास के खेतों में काम कर रहे लोग मौके पर पहुंचे, जिन्हें देखकर आरोपित हथियार लहराते हुए फरार हो गए। घटना के पास मौजूद लोग घायल अवस्था में युवक को लेकर अस्पताल ले जा रहे थे, लेकिन घायल युवक की अस्पताल ले जाते वक्त रास्ते में ही मौत हो गई। वहीं घटना की सूचना मिलने पर पुलिस मौके पर पहुंची और पुलिस ने मृतक के शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। उधर वैभव की मौत से एक गाँव में कोहराम मच गया। वैभव के छोटे भाई अक्षय ने बताया है कि वैभव की शादी एक वर्ष पूर्व ही पीरनगर सूदना निवासी आयुषी के साथ हुई थी, जो कि गर्भवती भी है।
हिमांशु जी, क्या मामला हुआ आज और कहाँ का मामला है?
गांव जी कुआखेड़ा है, मेरे गांव का मामला है और मेरा भाई लगता है वो। मामला कुछ था भी नहीं, मतलब आपस में कुछ भी ऐसी कोई बात नहीं थी, बेफालतू की बच्चे पे गोली मार दी बिना मतलब कुछ भी। आज तक उस बच्चे का अगर वो कोई भी रिकॉर्ड हो कहीं किसी को सिंगल टच करने का भी तो हम बताएं, मतलब सिंगल कुछ बात नहीं, कुछ नहीं, और बस गोली मार दी।
तो
सिर्फ किसी समाजवादी का कोई विधायक जैसा उधर चला गया, इसी बात पर गोली मार दी।
कितनी उम्र थी?
किस किस है? 24 साल का लड़का, 1 साल शादी को हुए हैं।
क्या नाम?
वैभव।
जिस तरीके का बताया जा रहा है, कुछ पता चला कि बच्चों को कोई विवाद हुआ था, थाने से निकलते हुए गोली मारी,
विवाद कुछ नहीं, नहीं थाने से तो नहीं, थाने से तहरीर दे के आया था, गांव में एंट्री करी थी।
थाने से तहरीर देगा है।
एंट्री से पहले एक गांव पड़ता है रैदरा, उसका जो लास्ट वाला मकान है, जैसे ही उन्होंने एंट्री करी है वहां पे ही उसे गोली मार दी।
क्या लग रहा है कि समाजवादी पार्टी के नेताओं ने ये?
नहीं, बिल्कुल सह तो है ही है, है। चुनाव से ही ये लोग जो है भाई चुनाव जीतने के बाद में इन लोगों ने जो है इनके हौसले तो बढ़े ही हैं। इनको ये लग रहा है कि भाई अब पता तो ये तो लोग तो यही कह रहे हैं कि ये समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ता थे, है ना, ये बताएंगे, ये सब बताएंगे।
जो मारने वाले वो सपा से ताल्लुक़ रखते हैं।
बताओ, ये इनसे पूछ लो ना, ये गांव के लोग हैं साहब,
अब आप परिवार से मिलने के लिए, परिवार से आप मिलने के लिए आए हैं,
ये गांव के लोग हैं,
ये परिवार है। हाँ बिल्कुल यही नहीं, परिवार बता रहा कि ये समाजवादी, ये भाजपा के साथ रहता था और वो समाजवादी पार्टी के गुंडे थे और चैलेंज करके मारा, जबकि उसने पुलिस को जो है आधे एक घंटे पहले ही रिपोर्ट दर्ज करा के आया कि मुझे जीवन का खतरा, मुझे चैलेंज कर रहे हैं मारने के लिए।
क्या बताया परिवार ने?
क्योंकि फिर ये लोग बोलते हैं ना कि हमें दिक्कत है, हमें हिंदू ये कर देंगे।
अब आपने पुलिस से बात करी है, क्या क्या कहें?
नहीं, पुलिस से बात कर रहे हैं अभी, कप्तान साहब ने फ़ोन नहीं उठाया और ये हमारे जो है Sp देहात से बात कर रहे हैं, वो भी फ़ोन नहीं उठा रहे अभी। अभी वो आ रहे हैं SHO से बात करेंगे, इससे सख्त से सख्त कार्रवाई करेगी पुलिस।
Sp देहात भी आपका फ़ोन नहीं उठा रहे।
हाँ अभी नहीं उठाएंगे, अभी वो लगे हुए हैं इसमें कार्रवाई।
पूर्व भाजपा विधायक के अधिकारियों पर फोन न उठाने के आरोप बेहद ही गंभीर हैं, जिससे पुलिस की कार्यशैली पर सवाल उठते हैं। ऐसे में सरकार को अधिकारियों पर कार्रवाई करने की जरूरत है। Punjab Kesari टीवी के लिए मेरठ से आदिल रहमान की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को Subscribe करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।